नमस्कार, the wire bulletin में आपका स्वागत है। मैं रितु तोमर और अब सबसे पहले सुर्खियां। मलाड दीवार हादसे में जिस झुग्गी पर दीवार गिरी थी, हाइकोर्ट ने उन्नीस सौ सत्तानवे में दिया था उसे हटाने का आदेश। Kerala हाईकोर्ट ने कहा, माओवादी होने के संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति को प्रताड़ित नहीं किया जा सकता। Assam नागरिकता विवाद पर कविता लिखने के लिए दस लोगों के खिलाफ केस दर्ज। यूपी में जय श्रीराम न बोलने पर मदरसे के छात्रों से मारपीट का आरोप, एक गिरफ्तार। Delhi में भाजपा सांसद ने तेजी से बढ़ रही मस्जिदों को लेकर उठाए सवाल, उपराज्यपाल को लिखा पत्र। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से तीन महीने पहले राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी का तबादला। और SupremCourt ने तमिल पत्रिका के खिलाफ Madras हाईकोर्ट में कार्रवाई पर लगाई रोक। और अब खबरें विस्तार से। Mumbai में भारी बारिश के बीच दो जुलाई को पूर्वी मलाड के कुरूर गांव में दीवार ढहने से हुए हादसे के बारे में एक स्वतंत्र फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने रिपोर्ट देते हुए कहा है कि अगर राज्य ने उन्नीस सौ सत्तानवे में दिए हाइकोर्ट के आदेश का पालन किया होता तो इस हादसे में हुई मौतों को टाला जा सकता था। उन्नीस सौ सत्तानवे में अदालत ने इस वन क्षेत्र में बनी झुग्गियों के रहवासियों का पुनर्वास करने को कहा था। मालूम हो कि पूर्वी मलाड के कुरूर वन क्षेत्र में बने बी एम सी के मलाड हिल जलाशय की बाउंड्री की दीवार का दो दशमलव तीन किलोमीटर का हिस्सा दो जुलाई की रात को ढह गया था, जिससे सटी पीपरीपाड़ा और आम्बेडकर नगर इलाके की झुग्गियों में उनतीस लोगों की मौत हो गई थी और एक सौ बत्तीस लोग घायल हुए थे। ये दीवार दो जगहों पर ढह गई थी, जिसके चलते आई बाढ़ में पीपरीवाड़ा और आम्बेडकर नगर की तीन हजार से ज़्यादा झुग्गियां बह गई थी। इस हादसे में हताहत हुए अधिकांश लोग या तो नाले में मिले थे या फिर झुग्गियों के मलबे में दबे पाए गए। बी एम सी का कहना था कि दीवार भूस्खलन के कारण गिरी थी, जबकि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दीवार पानी के दबाव के चलते गिरी थी। साथ ही उसके निर्माण में भी खामियां पाई गई थी। बुधवार को इस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने भी प्रशासनिक कमियों को कमियों को इस हादसे का जिम्मेदार बताते हुए इस बात को दोहराया। रिपोर्ट में बताया गया कि ये दीवार इस क्षेत्र की भौगोलिक स्थिति और यहाँ होने वाली बारिश की मात्रा को ध्यान में रखते हुए बनाई नहीं गई थी। इसमें कहा गया कि ये दीवार बहुत खराब तरीके से बनाई गई थी। इसमें ऐसी कोई जगह नहीं छोड़ी गई थी जहां से इसके पीछे इकट्ठे हुए पानी का दबाव रिलीज हो सके। रिपोर्ट में बताया गया कि साल उन्नीस सौ सत्तानवे में हाइकोर्ट ने राज्य सरकार को इस बस्ती को हटाकर यहां के लोगों का किसी और जगह पुनर्वास करने को कहा था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। यहां की रहने वाली मुन्नी गौड़ ने बताया कि हाइकोर्ट के आवास की वैकल्पिक व्यवस्था के लिए दिए गए आदेश के बाद उन्होंने पुनर्वास फीस के तौर पर बी एम सी को सात हजार रुपये भी दिए थे। उन्होंने कहा कि लेकिन अब तक सरकार ने अदालत के आदेश का पालन नहीं किया है। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। Kerala हाइकोर्ट की एक खंडपीठ ने बीते सोमवार को Kerala सरकार द्वारा एकल पीठ के साल दो हज़ार पंद्रह के एक फैसले के खिलाफ दायर अपील को खारिज कर दिया, जिसमें एक व्यक्ति को माओवादी होने के संदेह में अवैध रूप से हिरासत में रखने के कारण एक लाख रुपए का मुआवजा देने का आदेश दिया गया था।
Kerala HighCourt ने कहा कि किसी व्यक्ति को सरकार द्वारा केवल इस संदेह के आधार पर प्रताड़ित नहीं किया जा सकता कि उसने माओवादी विचारधारा अपना ली है। मुख्य न्यायाधीश ऋषिकेश रॉय और जस्टिस ए के जयशंकरन नाम्बियार की एक खंडपीठ ने ये बात सोमवार को एक व्यक्ति को एक लाख रुपए मुआवजा प्रदान करने के Kerala HighCourt की एकल पीठ के आदेश को बरकरार रखते हुए बात कही। श्याम बालकृष्णन नाम के एक लेखक को Kerala पुलिस की एक विशेष इकाई ने दो हज़ार चौदह में माओवादी होने के संदेह के आधार पर अवैध रूप से हिरासत में रखा था। बालकृष्णन Kerala के वायनाड जिले में अपनी पत्नी के साथ रहते हैं। बीस मई दो हज़ार चौदह को जब वो अपनी बाइक से जा रहे थे तभी सादे कपड़े में दो पुलिसकर्मियों ने उन्हें रोका और बाइक की चाबी निकाल ली। पुलिस वाले बालकृष्णन को पुलिस स्टेशन ले गए, जहां उन्होंने कपड़े उतारकर उनकी तलाशी ली। HighCourt ने एकल पीठ के श्याम बालकृष्णन को एक लाख रुपए का भुगतान करने के आदेश के खिलाफ राज्य सरकार की अपील खारिज करते हुए कहा कि हमारे संविधान की अनुसार भारत के लोगों को विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, आस्था और उपासना की स्वतंत्रता का अधिकार है। अब अगली खबर बेहद चौंकाने वाली है। Assam पुलिस ने Assam नागरिकता विवाद पर कविता लिखने वाले दस लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज की है। इनमें से अधिकतर बंगाली मूल के Muslim कवि और कार्यकर्ता हैं। इन्होंने मियां बोली में ये कविता लिखी है। राज्य के कुछ वर्गों की शिकायत के बाद ये मामला दर्ज किया गया। गुवाहाटी सेंट्रल के पुलिस उपायुक्त धर्मेंद्र कुमार दास का कहना है कि हाँ, आज एक एफ I R दर्ज की गई है। अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उन पर I P C की धारा चार सौ बीस और चार सौ छह के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। इसके साथ ही कॉपीराइट अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत भी मुकदमा दर्ज किया गया है। एक शख्स प्रणबजीत दोलोई की शिकायत में कहा गया है कि आरोपियों की मंशा जो है वो पूरी दुनिया की नज़रों में Assam लोगों की छवि जेनोफोबिक के रूप में चित्रित करने की है, जो Assam के लोगों के साथ साथ देश की राष्ट्रीय सुरक्षा और सौहार्दपूर्ण सामाजिक माहौल के लिए भी गंभीर खतरा है। इस कविता का वास्तविक उद्देश्य कानून सिस्टम के खिलाफ समुदायों को भड़काना है। हालांकि इस एफ I R पर प्रतिक्रिया देते हुए कार्यकर्ता अब्दुल कलाम आजाद ने कहा कि क्या हमें वास्तविक नागरिकों पर कविता लिखने का अधिकार भी नहीं है, जिन्हें संदिग्ध नागरिकों की श्रेणी में रखा गया या नज़रबंदी के केंद्रों में भेजा जा रहा है। गौरतलब है कि Assam में अवैध प्रवासियों की पहचान करने के लिए NRC का मसौदा तैयार किया जा रहा है। हाल ही में Assam में अयोग्य पाए जाने के बाद NRC के मसौदे से एक लाख से अधिक लोगों के नाम हटाए गए हैं, जो पिछले साल तीस जुलाई को प्रकाशित सूची से हटाए गए चालीस लाख नामों के अतिरिक्त हैं। Assam में NRC का जो मसौदा है वो SupremCourt की निगरानी में अपडेट किया जा रहा है और इसकी अंतिम जो सूची है वो इकतीस जुलाई को जारी होनी है।
हमारी अगली खबर जो है वो उन्नाव से है। उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में एक मदरसे के छात्रों ने कुछ लोगों पर जय श्री राम नहीं बोलने पर क्रिकेट बैट से पीटने का आरोप लगाया है। ये घटना गुरुवार को उन्नाव के सदर इलाके के जी आई सी ग्राउंड में हुई, जहां छात्र क्रिकेट खेल रहे थे। यहां कथित तौर पर दक्षिणपंथी समूह से जुड़े कुछ युवकों ने इन छात्रों से मारपीट की और भागने पर उन पर पथराव भी किया। घायल छात्रों का आरोप है कि उन्हें जय श्री राम बोलने को मजबूर किया गया। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने छात्रों को इलाज के लिए भेज दिया। सी ओ उमेश त्यागी ने बताया कि मदरसे के छात्रों को मेडिकल सहायता मुहैया कराई गई है। त्यागी ने बताया कि जामा मस्जिद के पास एक मदरसा मदरसा है जिसके छात्र जो हैं जी आई सी ग्राउंड में क्रिकेट खेलने जाते हैं। गुरुवार को जब छात्र क्रिकेट खेल रहे थे तो कुछ लोगों से उनका विवाद हो गया। पीड़ितों की शिकायत पर केस दर्ज कर लिया गया है। इस घटना में तीन छात्र घायल हुए हैं। सोशल मीडिया अकाउंट्स की मदद से आरोपियों की पहचान की गई है। उन्नाव के एस पी एम पी वर्मा ने बताया कि पुलिस जबरन जय श्री राम के नारे लगवाने के आरोपों की जांच कर रही है, जिसकी जो पुष्टि है वो जांच के बाद ही होगी। मालूम हो कि सदर कोतवाली क्षेत्र में दारुल उलूम फैज़ आम नाम का एक मदरसा है। मदरसे के मौलाना नईम खान के अनुसार गुरुवार दोपहर की नमाज के वक्त दस से पंद्रह बच्चे क्रिकेट खेलने के लिए जी आई सी ग्राउंड पहुंचे थे। यहां तीन से चार युवक आए और बच्चों को भला बुरा कहते हुए कथित तौर पर जय श्री राम बोलने को कहा। मना करने पर उन्हें बैट छीन कर पीटा गया। बच्चे भागने लगे तो उन्हें पत्थर मारे गए। कुछ लड़कों को चोटें भी आई हैं। लड़कों के कुर्ते भी फाड़ दिए गए हैं। एक लड़के की साइकिल तोड़ दी गई। शुरुआती जांच में हमला करने वाले तीन लड़कों की सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए पहचान की गई है। इनमें से एक की गिरफ्तारी भी की गई है। ये एक कथित हिंदूवादी संगठन बताया जा रहा है। मदरसा और जामा मस्जिद के अधिकारियों ने आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की है और ऐसा न होने पर प्रदर्शन की चेतावनी दी है। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। भाजपा सांसद प्रवेश साहिब सिंह वर्मा ने गुरुवार को Delhi के उपराज्यपाल अनिल बैजल से मुलाकात की और उन्हें पचास से अधिक मस्जिदों, कब्रिस्तानों और मदरसों की एक सूची सौंपी। प्रवेश सिंह का आरोप है कि सरकारी जमीनों पर गैरकानूनी रूप से इनका निर्माण किया गया है। उन्होंने इनकी पहचान करने के लिए एक सर्वेक्षण करने की भी मांग की। इस सूची में नरेला, बवाना और रोहिणी में उनचास मस्जिदें, तीन मकबरे, एक मदरसा और एक कब्रिस्तान की बात कही है। पिछले महीने प्रवेश सिंह ने उपराज्यपाल को पत्र लिखकर कहा था कि राजधानी में सरकारी जमीनों पर कुकुरमुत्ते की तरह मस्जिदें बनी हुई हैं और इन्हें रोकने के लिए एक समिति का गठन किया जाना चाहिए। उपराज्यपाल को दिए गए ज्ञापन पत्र में उपराज्यपाल ने कहा कि उन्होंने एक सर्वे कराया है जिससे पता चलता है कि ये जमीनें D U S I B, ग्राम सभा, बाढ़ विभाग, डी डी ए और एम सी डी की हैं और इन पर मस्जिदों और कब्रिस्तानों ने अतिक्रमण किया है। सिंह ने कहा कि क्षेत्रों के जिला मजिस्ट्रेटों को इस पर दो महीनों के भीतर स्टेटस रिपोर्ट जमा करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि उपराज्यपाल ने आश्वासन दिया है कि वो अधिकारियों से ये पूछा जाएगा कि अतिक्रमण कैसे हुआ और इन जमीनों को वापस लेने के लिए क्या कार्रवाई की जाए। ये पूछे जाने पर कि क्या उनकी सूची में अन्य धर्मों के ढांचों का भी उल्लेख है, जो सरकारी ज़मीनों पर गैरकानूनी रूप से बने हुए हैं। इस पर प्रवेश सिंह ने कहा कि जब मुझे अन्य धर्मों का इस तरह का कोई ढांचा नहीं मिला तो मैं इसका उल्लेख कैसे कर सकता हूं। अगर लोगों को इस संदर्भ में कुछ मिलता है तो वो सोशल मीडिया के जरिए इसकी जानकारी भेज सकते हैं। प्रवेश सिंह के उपराज्यपाल को लिखे गए पत्र के बाद Delhi के अल्पसंख्यक आयोग ने इन दावों की जांच के लिए एक फैक्ट फाइंडिंग समिति का गठन किया। डी एम सी के चेयरमैन फजारुल इस्लाम खान ने कहा कि आयोग सरकारी जमीन पर अवैध कब्जे का समर्थन नहीं करता, लेकिन जिस तरीके से ये मुद्दा उठाया गया है उससे एक चुनिंदा समुदाय के खिलाफ माहौल बिगाड़ने की कोशिश लगती है। इस पूरे मामले पर आम आदमी पार्टी के विधायक सौरभ भारद्वाज का कहना है कि Delhi में पुलिस और भूमि मामले सीधे तौर पर केंद्र सरकार के अधीन हैं। प्रवेश सिंह पिछले पाँच साल से सो रहे हैं और उनकी खुद की सरकार इन अतिक्रमणकारियों पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही। अब बढ़ते हैं बुलेटिन की आखिरी खबर की तरफ। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में विधानसभा चुनाव से तीन महीने पहले राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अश्विनी कुमार का तबादला कर दिया है। उनकी जगह बलदेव हरपाल सिंह को इस पद पर तैनात किया गया है। अश्विनी कुमार ने लोकसभा चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के खिलाफ आचार संहिता उल्लंघन के दो मामलों पर अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। ये रिपोर्ट लातूर और वर्धा में नरेंद्र Modi के भाषण को लेकर थी। Modi के इन भाषणों को लेकर केंद्रीय चुनाव आयोग ने कुमार से रिपोर्ट तलब की थी। कुमार ने ओस्मानाबाद और वर्धा में जिला चुनाव अधिकारियों द्वारा जमा कराई गई रिपोर्टों के आधार पर चुनाव आयोग के समक्ष ये रिपोर्ट दर्ज की थी। हालांकि केंद्रीय चुनाव आयोग ने इन मामलों में नरेंद्र Modi को दो के मुकाबले एक के फैसले से क्लीन चिट दी थी। इस क्लीन चिट को लेकर ही चुनाव आयुक्त अशोक लवासा ने शिकायत की थी कि इन फैसलों में उनकी असहमतियों को दर्ज नहीं किया गया है। उन्नीस सौ सतासी बैच के आई ए एस अधिकारी अश्विनी कुमार को सोलह अगस्त दो हज़ार सोलह को महाराष्ट्र का मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया गया था। वो अपना तीन साल का कार्यकाल पूरा करने से सिर्फ एक महीना ही दूर थे। एक वरिष्ठ नौकरशाह का जो कार्यकाल है वो कम से कम दो साल का होता है, लेकिन राज्य सरकार में ऐसे आधे दर्जन से अधिक वरिष्ठ अधिकारी हैं जो तीन साल से तीन से अधिक सालों से अपने पदों पर तैनात हैं। अश्विनी कुमार का तबादला तो कर दिया गया है, लेकिन उनकी जगह उनकी तैनाती कहां पर होगी अभी इसको लेकर कोई जानकारी जो है वो मुहैया नहीं कराई गई है। उन्नीस सौ उनासी बैच के आई ए एस अधिकारी बलदेव हरपाल सिंह इससे पहले सेज Mumbai में सांता क्रूज विशेष प्रसंस्करण जोन के विकास आयुक्त के पद पर तैनात थे और इससे भी पहले राज्य के श्रम विभाग में मुख्य सचिव के पद पर तैनात थे। महाराष्ट्र में इस साल सितंबर के मध्य में विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। आज बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश दुनिया की खबरों के लिए आप the wire की अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू और मराठी वेबसाइट से जुड़े रहिए। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।